दोस्तो पोजागुनी जाड़ फुक के चकर में ना रहें और नहीं तो मारा जाईएगा साथियो अस्सलाम आलेकुम नमस्कार अभार अभिनंदन जोहार केमचो जोहार जोहार सत्स्रियाकाल जैभीम और जैसिरा साथियो आखिर मुझे बीस कडोर का साप ध्यान से दिखिए बीस कडोर का साप हमें जंगल में शोड़ना ही पड़ा चुकि पूँच मूँ की तरह दिखता है इस वर्ड में दो मूँ का साप नहीं पाया जाता है पुँच मूह की तरह दिखता है, इस वर्ड में दो मूह का साप पाया ही नहीं जाता है, इसे हिंदी में दो मूहा साप, बंगला में बंगला में इसे बाली बोडा और इंगलिस में रेड सेंट गोऑ के नाम से जाना जाता है, और ये बीना बीस यानि बीना जहर वाला साप होता इसमें जहर नहीं होता और ये बच्चों को जनम देती है यूथ यूवापिड़ी क्या करते हैं खास करके उनको जानकारिया नहीं है और वो सुचते हैं कि सचमुच में यूटूब में जो दिखलाया गया है वो सही है ये ह हम मानते हैं बिल्कुल अफवा है भरम है इसके चकर में ना पड़े युवह पिड़ी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान दे तो साथियों ये बिल्कुल भरम है न बीस न पचीस न तीस कोई कडोर की साप नहीं बिक्ती है बाजारों में खास करके ये बिल्कुल अंद विश्व साथियों छोटे भाईयों और बहनों बेटा और बेटियों की एक ही बात कहना चाहूंगा कि अपनी किताबों को अपना हत्यार बना लो इनको अपना सच्चा साथी बना लो आपके जीवन को बदल कर रख देगा तो दोस्तों लब्ज ही होते हैं इंसान का आइना और सकल लब्ज ही होते हैं इंसान का आइना और सकल का क्या है वो तो उम्र और हालात के साथ बदलती रहती है तो आज आईए इसे हम प्रकिर्तिक परवेश में व्लीच कर दे रहे हैं हमेशा के लिए छोड़ दे रहे हैं ये रेंगते हुए ठिक चला जाएगा भीतर की और तो जहां डाल-डाल पर सोनी की चड़िया करती है बसेरा घृवारत देस है मेरा उनसा सब्दों के साथ बेटी बचाये बेटी पढ़ाये नारी को सम्मान दीजिये जै हिन्यग भारत और हम गर्ब से कहेंगे बंदे मात्र झाल झाल